मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं जिनको अर्ली डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है, जिनका इरेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, पूरा हार्ड होता है, पूरा तनता है, कहते हैं लड़की को टच करना बस ज़रूरी है, पूरा हार्ड हो जाता है, पर उनकी प्रॉब्लम पीएमई है। पीएमई मतलब कि अर्ली डिस्चार्ज है, वो अपने को होल्ड नहीं कर पाते, वो कई बार योनि के बाहर लेडी को टच करते निकल जाते हैं। तो इन लोगों के अंदर मैंने देखा है कि कई बार केमिस्ट या डॉक्टर जो है वो Tadalafil, Viagra, सिल्डेनाफिल लिख देते हैं, जो कि एक्चुअली इरेक्शन की दवाइयाँ है, timing की दवाइयाँ नहीं है। और वो इरेक्शन की दवाई खा लेते हैं, उनका हार्डनेस और बेटर हो जाती है, बट timing इंप्रूव नहीं होता। बल्कि नुकसान ये होता है कि जिस आदमी को ED नहीं है, जिस आदमी को हार्डनेस की दिक्कत नहीं है, उसको हार्डनेस की दिक्कत डेवलप हो जाती है। तो आज हम आपसे बात करेंगे Delay Sprays की। डिले स्प्रे एक ऐसा स्प्रे है जो आपके timing के लिए काम आता है, जो timing बढ़ाने के लिए सबसे सस्ता, सबसे ईजी इलाज है। हम बात करेंगे इसके बेनिफिट नुकसान दोनों के बारे में। और अगर आप ये चैनल देख रहे हैं और आपको ये वीडियो समझ में आ रही है, टॉपिक समझ में आ रहा है, तो ऐसे ही सेक्सुअल हेल्थ के टॉपिक्स के लिए आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं हूं Dr Vijayant Govinda Gupta, नई दिल्ली में एक एंड्रोलॉजिस्ट। एंड्रोलॉजिस्ट मतलब पुरुष रोग विशेषज्ञ। मैं कोई बाबा नहीं हूं, मैं कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर नहीं हूं, मैं एक medical council registered MBBS, MS, MCH urology surgeon हूं, जिसने Fellowship करी है Men's Health में। और हम आपके लिंग से related hardness, timing, size, sperm problems, बच्चे ना होना, हर चीज़ का लेटेस्ट एडवांस्ड साइंटिफिक इलाज करते हैं। मेरे चैनल पे अर्ली डिस्चार्ज के पेशेंट्स के लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको अर्ली डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है तो आपको मेरे चैनल पे से अपना इलाज ज़रूर मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट में जाइए, पीएमई की प्लेलिस्ट लिंक नीचे है, आपको पीएमई पे बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मिल जाएगी। पर आज का वीडियो हम डिबेट नहीं होते, आज का टॉपिक है पीएमई के स्प्रे। आपने देखा होगा रणवीर सिंह आजकल स्प्रे प्रमोट कर रहे हैं, मैन फोर्स और दुनिया भर की कंपनियां स्प्रे प्रमोट कर रही है। स्प्रे हजारों कंपनियों के आते हैं, पर ये सारे स्प्रे बेसिकली एक ही चीज़ से बने होते हैं, वो है लोकल एनेस्थेटिक lidocaine. तो lidocaine बेसिकली एक सुन करने की दवा है। अगर lidocaine को आप स्किन के कहीं भी डालेंगे, चाहे आंखों पे डालो, मुंह पे डालो, जीभ पे डालो या लिंग के टॉप पे डालो, ये उस एरिया को सुन कर देगा, उस एरिया को में सेंसेशन गायब कर देगा। तो अगर आपको सेंसेशन नहीं आएगी तो आपको ऑब्वियसली timing बढ़ जाएगी। तो जिन आदमियों को हाइपर sensitivity है, जो आदमी बिल्कुल रोक नहीं पाते, जिनको योनि का टच, योनि की फील बर्दाश्त नहीं है, थोड़ा सा भी लड़की ने जीभ लगाई, थोड़ा हाथ लगाया, उंगल लगाई, वो डिस्चार्ज हो जाते हैं, उन मरीज में अगर ये स्प्रे कर दिया जाए तो लिंग का टोपा हो जाता है सुन, और सुन होने की वजह से उनको फिर फीलिंग नहीं आती और उसके बाद वो कितनी ही देर अपने पार्टनर की योनि के अंदर पेनिट्रेट करके सेक्स कर सकते हैं। पर इसका फायदा क्या है? फायदा है एक फॉल्स फायदा। फॉल्स फॉल्स फायदा मतलब कि आपको लग रहा है आप बहुत लंबे टाइम सेक्स कर रहे हो, पर आपकी इंजॉयमेंट जीरो है, आपको कुछ फील नहीं हो रहा है, आप सिर्फ एक प्लास्टिक का डिल्डो लेके योनि के अंदर रगड़ रहे हो। एंजॉय कौन कर रहा है? पार्टनर। तो जहां पर आप सेक्स रेगुलर नहीं कर रहे, जहां आपके पार्टनर चेंज हो रहे हैं, जहां पर आप once in a month sex कर रहे हैं और जहां आपको परफॉर्मेंस दिखानी है, जहां आपको सिर्फ घोड़ा बन के दिखाना है, वहां पर ये स्प्रे काम करेगा। पर जहां आप इसको रेगुलर यूज करेंगे तो आपको जब फीलिंग ही नहीं आएगी, जब आपको आपके अंदर एंजॉयमेंट नहीं आएगा, तो धीरे धीरे आपको तीन प्रॉब्लम होगी। पहला, आपकी प्रॉब्लम पीएमई की बढ़ जाएगी। मतलब स्प्रे यूज करके आपने कर लिया तीस मिनट, पर बिना स्प्रे के आपका timing पंद्रह सेकंड से कम हो जाएगा, क्योंकि आपको अब सेंसेशन और ज्यादा फील होगी बिना स्प्रे के, तो आपको स्प्रे की हैबिट लग जाएगी। सेकंड है कि जो स्प्रे यूज करने वाले हैं उनको धीरे धीरे ED डेवलप होना शुरू हो जाता है, क्योंकि अब उनके पेनिस में कोई सेंसेशन ही नहीं है, कोई फीलिंग ही नहीं है। तो होता क्या है कि जो टाइटनेस रहती है, नॉर्मली भी टाइटनेस रहने के लिए आपको कुछ फीलिंग, कोई टच वच चाहिए होता है, टच रहता नहीं है, इस कारण से ढीलापन आना शुरू हो जाता है। और थर्ड है कि ये स्प्रे भी कुछ समय काम करते हैं। आप फर्स्ट टाइम दो दो पफ से काम आ जाएगा, अगली बार चार पफ से काम आएगा, फिर छह पफ से, फिर एक पॉइंट आएगा जितना मर्जी पफ कर लो उसका असर आएगा नहीं। तो स्प्रे के फायदे नुकसान दोनों है। सबसे पहले बात करेंगे फायदे की। फायदा है कि timing बढ़ जाता है, फायदा है कि सस्ता है, फायदा है कि ईजी है, फायदा है कि आपने दो पफ लगाए और आपका timing बढ़ गया और आप सेक्स कर लेते हैं। पर इस पफ को लगाने का भी तरीका है। बहुत सारे आप देखेंगे ये जितने भी कमर्शियल्स हैं या जितने भी लोग हैं ये कहेंगे, कहेंगे आपको कि आपने उसको पूरे पेनिस पे स्प्रे कर लेना है। आपको पूरे पेनिस पे इसको स्प्रे नहीं करना है। आपको पूरे पेनिस पे स्प्रे कर लोगे तो उसका फायदा नहीं है। आपको सिर्फ इसको टोपे पे, टोपा मतलब जो आगे ग्लांस है उस पर स्प्रे करना है पहला। सेकंड है कब स्प्रे करना है, जब आप अराउज हो जाओ, जब आपका इरेक्शन हो जाए। इरेक्शन से पहले स्प्रे नहीं करना है। कई लोग क्या गलती करते हैं कि सेक्स करने जाते हैं, उनको लगता है उसको बताना नहीं, तो पहले स्प्रे कर लेते हैं बाहर से ही। तो होता क्या है कि वो अराउज ही नहीं हो पाते, गर्लफ्रेंड पे चिपकते हैं, मिलते हैं, वो टाइट होता ही नहीं, क्योंकि फीलिंग ही नहीं आ पाती, वो सुन्न हो जाता है। तो आपको अराउजल होने के बाद, खड़ा करने के बाद, टाइट होने के बाद इसको स्प्रे करना है। स्किन पीछे करके स्प्रे करना है, पूरे पेनिस के टोपे पे स्प्रे नहीं करना। सिर्फ जो आपके सेंसिटिव पार्ट्स है, हर आदमी का सेंसिटिव पार्ट अलग अलग होता है, किसी किसी का आगे होता है फ्रेंडलम, तो ट्रायंगल ऑफ लव है, वहां स्प्रे करना है। कितना स्प्रे करना है, कई बार हाफ पफ भी काफी है। कई बार आप हाथ में लेके स्प्रे को थोड़ा सा, जैसे एक मांग में सिंदूर भरते हैं, सिर्फ उतना लगा लो, उससे भी आराम आ जाएगा। कई बार आपको सिर्फ जो कोरोना है, मतलब जो पेनिस का पीछे कोरोना है, सिर्फ उसी पे स्प्रे करना है। पूरे पे स्प्रे करोगे तो सुनपन ज्यादा आ जाता है, ED डेवलप होने की रिस्क है। तो स्प्रे कब करना है, स्प्रे कैसे करना है और स्प्रे कितना करना है, मैंने बता दिया आपको। इसके बाद आप अपना एंजॉय कर सकते हो। पर आप इसको कितनी बार यूज कर सकते हैं, आप इसको हफ्ते में एक बार, महीने में चार बार और साल में दस से बारह बार आप यूज़ कर सकते हैं। आपको असर आता रहेगा, आपकी फीलिंग अच्छी रहेगी, आप एंजॉय करेंगे। पर अगर आप मैरिड हो, आप रिलेशनशिप में हो, आपको सेक्स दिन में दो बार करना है, आपको सेक्स डेली करना है, तो ये स्प्रे आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसको इतना ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको प्रॉब्लम्स आएगी, जैसे ED, PME. तो अब हम बात करेंगे स्प्रे के Side Effects की। आपका पीएमई का स्प्रे, उसके क्या-क्या प्रॉब्लम्स है। पहला, इस स्प्रे को यूज़ करने के बाद आपको अगर प्रोटेक्शन नहीं यूज़ कर रहे तो इन्फेक्शन का रिस्क हो सकता है, एसटीडी हो सकता है, तो सामने वाली आपकी कितनी दोस्त है, कितना याराना है, वो आपको डिसाइड करना है। दूसरा, अगर आप स्प्रे यूज़ करते हैं तो कई बार सुनपन आने से आपको इरेक्शन में दिक्कत आती है, आपका पेनिस बैठ जाता है, सस्टेन रहता नहीं है, ED बन सकता है। तीसरा, ज़्यादा स्प्रे के यूज़ से आपकी पीएमई की प्रॉब्लम बढ़ सकती है घटने के बजाय। चौथा, ये स्प्रे अल्कोहल के होते हैं, अगर आपका पेनिस क्लीन नहीं है, उस पर कोई दाग है, घाव है, तो आपको जलन कर सकता है, दर्द कर सकता है। पांचवा, ये स्प्रे अल्कोहल का है, अगर आप योनि में डालते हैं या वाइफ, आप चाहते हैं कि वाइफ आपको ओरल दे, तो इस स्प्रे का बड़ा गंदा टेस्ट होता है, तो ओरल में आपको प्रॉब्लम आएगी। छठा, इन स्प्रे से स्पर्म मर जाता है। अगर आप फर्टिलिटी प्लान कर रहे हैं, आपको बच्चे करने हैं, तो स्प्रे के यूज से आपके स्पर्म मर जाएंगे, तो बच्चे होने में डिफिकल्टी आ सकती है। स्प्रे अगर आपकी वाइफ की योनि पे लग जाए तो उनकी योनि में सुनपन आ सकता है, वाइफ की इंजॉयमेंट बढ़ने के बजाय कम हो सकती है। तो ये स्प्रे बिल्कुल सेफ नहीं है, स्प्रे के अंदर भी अपने फायदे नुकसान है। तो यस, स्प्रे अच्छी चीज़ है, कभी कभार यूज़ करने की चीज़ है, एंजॉय बढ़ाने की चीज़ है। जहाँ हमने सामने वाले को शक्ति प्रदर्शन करना है, जहाँ हमने सामने वाले को इम्प्रेस करना है, जहाँ हमने एक घंटा डेढ़ घंटा घोड़ा बनना है, वहाँ पर स्प्रे बेनिफिशियल हो सकता है। पर जहाँ आप इसको एक डेली लाइफ में यूज़ करने की सोचोगे तो ये आपकी प्रॉब्लम्स को बढ़ा सकता है कम करने की बजाय। तो अगर आप स्प्रे के बारे में सोच रहे हैं, यूज़ करिए, पर इसको ढंग से यूज़ करिए। कैसे यूज़ करना है मैंने बता दिया आपको। और ये बता दूँ आपको कि आप कोशिश करिए कि आपकी पीएमई की प्रॉब्लम जड़ से ठीक हो जाए, जो हो सकती है कीगल से, मसाज से, और भी दवाइयाँ है, बोटॉक्स है, फिलर्स है, उसके बारे में सोचें ताकि आप एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन पाए, ताकि आपकी पीएमई की प्रॉब्लम लॉन्ग टर्म के लिए ठीक हो, रादर देन कि कभी कभार फुसफुस करने के। वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, सॉरी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं डॉक्टर गुप्ता, आपका मेंस हेल्थ स्पेशलिस्ट और आपका friend. Thank you so much.